आदू ऑारे और आध्य। जय भावानी, जय भावानी, जय भावानी, जय भवानी आज हम यहाँ पर एक और एदियासिक महा विजय का उत्सों मनाने के लिए इकटे हुई है आज महरा समय विकास वाद की जीत हुई है महरा समय सुशासन की जीत हुई है महरा समय सच्चे सामाजी की न्याय की भिजय हुई है और साथियों आज महरास्ट में जूट छल फरेब बुरी तरह हारा है बिभाजन कारी ताकते हारी है आज नेगेटिव पुलिटिक्स की पराजय हुई है आज परिवार वाद की हार हुई है आज महरा समय ने विख्षिट भारत के संकल्प को और मजबूत किया है मैं देश भर के भाजपा के एंडिये के सभी कार करताओं को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ उन सब का अविरंदन करता हूँ मैं स्री एकनाज सिंदे जी मेरे परम्मित्र देवेंद्र फड़न्विज जी भाई अजीत पवार जी उन सब की भी भूरी भूरी प्रसंशा करता हूँ साथ्यों आज देश के अनेक रज्जों में उप्चुनावों के भी नतीजे आए हैं नड़ा जी ने विस्तार से बताया है इसने में विस्तार में नहीं जा रहा हूँ लोकसावा की लिए हमारी एक सीट और बढ़ गई है यूपी उत्तराघन और राजस्तान ने भाजपा को जम कर समर्थन दिया है असम के लोगों ने भाजपा पर फिर एक बार भरोसा जताया है मध्यप्रदेश में भी हमें सफलता मिली है बिहार में भी एंडिये का समर्थन बढ़ा है ये दिखाता है कि देश अब सिर्फ और सिर्फ विकास चाहता है मैं महराष्ट के मतदाताओं का हमारे युवाओं का विशेश कर माताओं बहनों का हमारे किसान भाई बहनों का देश की जनता का आदर पुर्वक नमन करता हूँ साथ्यों मैं जार्खन की जनता को भी नमन करता हूँ जार्खन के तेज विकास के लिए हम अब और जादा महनत से काम करेंगे और इसमें भाजपा का एक-एक कायर करता अपना हर प्रयास करेगा साथ्यों पती साथ्यों छत्रपती सिवाजी महराजांचा महराष्टने आज दाखुन दिले तुस्ती करनाचा सामना कथा कराईचा चत्रपती सिवाजी महराज शाहुजी महराज महत्मा फुले सावित्रिबाई फुले बाबासा बांबेड कर वीर सावर कर बाड़ा सा फाकरे ऐसे महान व्यक्तितों की दर्थी ने इस बार पुराने सारे रेकॉर्ड तोड़ दिये और शाथियों बीते पचास साल में बीते पचास साल में किसी भी पार्टी या किसी भी प्रीपोल एलाइंस के लिए यह सबसे बड़ी जीत है पचास साल के बाद और एक महत्व पुर्ण बात मा बताता हूं यह लगातार पीसरी बार है जब भाजपा के नेत्रुत्व में किसी गड़बंदन को लगातार महरास्त ने आशिदवाद दिये हैं विजई बनाया है और यह लगातार पीसरी बार है जब भाजपा महरास्त नमें सबसे बड़ी पार्टी बनकर उपरी है साध्यों यह निश्चित रुप से आईतिहासी कहाए है यह भाजपा के गवर्नन्स मोडल पर मुहर है अकेले भाजपा को ही कॉंग्रेस और उसके सभी सयोगसियों से कहीं अधिक सीटे महरास्त के लोगों ने दी है यह दिखाता है कि जब सूर्शासन की बात आती है तो देश सिर्फ और सिरफ भाजपा पर और एंडिये पर भरोसा करता है महरास्त देश का छठा राज्य है जिसने भाजपा को लगातार तीन बार जना देश दिया है इस से पहले गोवा गुजरात चत्तिजगर्ड हर्यारा और मद्द प्रदेश बेंड हम लगातार तीन बार जित चुके हैं और बिहार में भी एंडिये को तीन बार से जादा बार लगातार जना देश मिला है और साट सार के बाद आपने मुझे तीसरी बार मोका दिया ये तो है ही है ये जनता का हमारे सूसासन के मोडल पर विश्वास है और इस विच्वास को बनाए रखने में हम कोई कोर कसर बाक्ती नहीं रखेंगे साटियों मैं आज महराष्ट की जनता जनारण का विशेश अभिनंदन करना चाहता हूं लगातार तीसरी बार स्थीरता को चुनना ये महराष्ट के लोगों की सूझ भुज को दिखाता है हाँ बीच में जतावी नड़ा जी ने विस्तार से कहा था कुछ लोगों ने दोखा करके अस्थीरता पैदा करने की कोशिश की लेकिन महराष्ट ने उनको नकार दिया है और उस पाप की सजा मोका मिलते ही दे दिया है साथियों महराष्टा इस देश के लिए एक तरह से बहुत महत्वपूर्ण ग्रोथ इंजिन है इसलिए महराष्टा के लोगों ने जो जनादेश दिया है वो विक्सिद भारत के लिए बहुत बड़ा आधार बनेगा वो विक्सिद भारत के संकल्प की सिद्धी का आधार बनेगा साथ्यों हर्याना के बाद महराष्ट के चुनाव का अभी सबसे बड़ा संदेश है एक जुड़ता एक है तो एक है तो एक है तो यह आज देश का महा मंतर बन चुका है कॉंग्रेस और उसको इको सिस्टिम उन्होंने सोचा था कि सम्मिदान के नाम पर जूठ बोलकर आरक्षन के नाम पर जूठ बोलकर एस सी एस्टी ओबी सी को छोटे छोटे समों में बाड़ देंगे वो सोचते दें सब बिखर जाएंगे कॉंग्रेस और उसके साज्टियों के साजीश को महराष्ट ने सीरे से खारीज कर दिया है महराष्ट ने डंके की चोट पर कहा है एक है तो एक है तो एक है तो सेभे के भावने जाती धर्म भाषा और छेत्र के नाम पर लडाने वालों को सबक सिखाया है सजा की है आदिवासी भाई बहनों ने भी भाजपा अंडिय को वोड दिया ओबिसी भाई बहनों ने भी भाजपा अंडिय को वोड दिया मेरे दलीज भाई बहनों ने भी भाजपा अंडिय को वोड दिया समाज के हर वर्ग ने भाजपा एंडिये को भोग दिया ये कॉंग्रेस और इंडी कड़बंदन के उस पूरे इकोसिस्टिम की सोच पर करारा प्रहार है जो समाज को जो समाज को बंगाटने का एजन्डा चला रहे थे साथियों महाराष्टन ने इंडिये को इसलिए भी प्रतंड जना दे दिया है क्योंकि हम विकास और विरासत दोनों को साथ लेकर चलते हैं महाराष्टन की धर्ती पर इतनी विभूतिया जन्मी है बीजेपी और मेरे लिए चत्रपती स्वाजी महाराष्ट आराध्य पुरुष्ट है धर्मवीर चत्रपती संभाजी महाराष्ट हमारी प्रेरणा है हमने हमेशा बाबा साब आमबेड कर महात्मा फूले सावित्री बाई फूले इनके सामाजी की न्याय के विचार को माना है यही हमारे आचार में है यही हमारे व्यवहार में है साथियों लोगों ने मराठी भाषा के प्रती भी हमारा प्रेम देखा है कॉंग्रेस को वर्षों तक मराठी भाषा की सेवा का मोका मिला लेकिन इन लोगों ने इसके लिए कुछ नहीं किया हमारी सरकार ने मराठी को क्लासिकल लेंग्वेज का दर्जा दिया मत्रु भाषा का सम्मान संस्कृतियों का सम्मान झाल करता है कर दो कर दो जितरी कर दो याल झाल झाल जो झाल